Hello everyone, welcome to my channel students. आज हम लोग पढ़ने वाले हैं इलेक्ट्रिक चार्ज ऑफ फील्ड का एक important topic, intensity of electrical field in a point due to dipole in axial position and end on position. तो हमें आज Axial Position और End on Position के लिए डेरिवेशन फाइंड करना है स्टूडेंट्स। Dipole और Dipole मोमेंट पहले पढ़ चुके हैं हम लोग, लेकिन यहाँ पर आप आज हम लोग Axial Position या जिसको हम End on Position के नाम से भी जानते हैं उसे हम करने वाले हैं, उसका डेरिवेशन फाइंड करने वाले हैं। नोट्स की बात करें तो नोट्स आपको ऑलरेडी डिलीवर कर दिए गए जो फ्री ऑफ कॉस्ट है, जाकर लिंक डिस्क्रिप्शन में देखिए और उसे डाउनलोड कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब कर लें, कंटिन्यूस वीडियो आपको मिलता रहेंगे और आपका कोर्स आगे बढ़ता रहेगा। तो देखते हैं हमारा लेक्चर शेड्यूल क्या है। आज का हमारा लेक्चर लेक्चर थर्टीन लेक्चर थर्टीन में हम उसी चीज़ को पढ़ने वाले हैं, Axial Position और End on Position को, जो Dipole की Dipole की पोजीशन है। तो इसको जानने के लिए कि क्या क्या है इसमें, जैसे मान लीजिए Electrical Field क्या है और Dipole क्या है, ये सब यदि आपको कंफर्म करना है तो आप प्रीवियस वीडियो देखिए, प्रीवियस वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। सो बिना देरी शुरू करते हैं। Intensity of electrical field at a point due to dipole in axial position और End on Position. ये दो पोजीशन अलग अलग नाम से पूछी जाती है, मतलब कई बार ये नाम पूछ लेते हैं कि Axial Position क्या है, कभी कभी पूछ लेते हैं End on Position क्या है। दोनों का आंसर सेम ही होने वाला है। तो यहाँ हम देखते हैं क्या है। देखिए सबसे पहले मैं डायग्राम को आपको दिखा दूँ, डायग्राम डिस्क्राइब करता हूँ कि डायग्राम में क्या क्या दिया हुआ है। देखिए यहाँ डायग्राम में आप देख रहे हैं ए बी एक Dipole है, ए पर माइनस क्यू चार्ज है, बी पर प्लस क्यू चार्ज है, दोनों के बीच की डिस्टेंस टू एल ले ली हमने। सेंटर ओ है तो सेंटर ओ होने के कारण ये ए से ओ की डिस्टेंस एल, ओ से बी की डिस्टेंस एल है। इसके Axial Position में देखिए आप देख रहे हैं कि Dipole को उसी लेंथ में आगे बढ़ाया गया है, तो ये जो लाइन मिल रही है डॉटेड लाइन, ये एक्सियल लाइन कहलाती है। इस एक्सियल लाइन पर हम कोई पॉइंट पी ले लेते हैं जो सेंटर से कितनी डिस्टेंस पे है, आर डिस्टेंस पे है, और यहीं हमें इंटेंसिटी फाइंड करना है। यहाँ हमें दो इंटेंसिटी दिखाई दे रही है, एक माइनस क्यू चार्ज के कारण, एक प्लस क्यू चार्ज के कारण। तो दोनों की डायरेक्शन भी देखिए अपोजिट है, तो इससे हम फाइनल इंटेंसिटी निकाल लेंगे। तो पहले हम इस चीज़ को देख लेते हैं कि एक्सियल लाइन क्या चीज़ होती है। Axial Position तो देखना है, लेकिन एक्सियल लाइन को समझ लेते हैं। The line passing through the two charges of an electric dipole is called axial line. ऐसी लाइन दो दोनों चार्जेस से पास होती है Dipole के, उसे हम एक्सियल लाइन कहते हैं। If at point of axial line, यदि किसी पॉइंट पर एक्सियल लाइन पर intensity of electrical field is to be determined, इस पॉइंट पर हमें एक्सियल लाइन पर इंटेंसिटी निकाल के देना है। So this is called axial position और End on Position. तो यहाँ आपने एक खास बात देखी, उसमें ये बात थी कि क्या किस तरीके से हमने एक्सियल लाइन को पहले बताया, एक्सियल लाइन बताने के बाद हमारे क्वेश्चन में end on position axial position क्या है पहले उसको बाद में हमने बताया। तो देखिए ये सिस्टमेटिक तरीके से आप इसको लिख लीजिएगा। अब यहाँ डायग्राम बना हुआ है, तो डायग्राम पे मैंने जो भी आपको बोल के बताया था वही यहाँ पे नीचे नोट किया हुआ है।
A B is electric dipole. देखिए ए बी एक इलेक्ट्रिक Dipole है, ये दिख रहा है हमको सबको। At A minus Q charge and at B plus Q charge is present. A पर माइनस क्यू है, बी पर प्लस क्यू है। Distance between charges is two L, इनके बीच की डिस्टेंस टोटल टू एल है, जो इसको हाफ हमने एल एल में डिवाइड कर दी क्योंकि सेंटर ओ है, बिल्कुल बीचों बीच है। And the centre of dipole is O. P is a point on axial line, P कोई पॉइंट है एक्सियल लाइन पे, at within at which intensity of electrical field is to be obtain, जहां पर हमें इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रो फील्ड अप को निकाल के देना है। क्या निकाल के देना है? इंटेंसिटी निकाल के देना है। Distance between O and P is R. देखिए डिस्टेंस ओ से लेके पी के बीच की डिस्टेंस ये हमें आर दे दी गई है। ये सारे डायग्राम को हम डिस्क्राइब करते हैं, एक बार मैं हिंदी में आपको डिस्क्राइब कर देता हूँ। ए बी एक Dipole है, ए पर माइनस क्यू चार्ज, बी पर प्लस क्यू चार्ज है, सेंटर ओ है, डिस्टेंस टू एल है, और इसी की एक्सियल लाइन पर एक पॉइंट पी है जो इलेक्ट्रिकल फील्ड के अंदर ही है, जिसकी सेंटर से डिस्टेंस आर है, और इसी पॉइंट पी पर हमें इंटेंसिटी फाइंड करना है। तो अब हम यहाँ अपना डेरिवेशन स्टार्ट करेंगे। देखिए डेरिवेशन स्टार्ट करने के पहले थ्योरी पार्ट में आपको समझा दिया, ये आपको लिखना ज़रूरी रहेगा। लिखा हुआ इसलिए था कि हमारा समय बचेगा और हम डेरिवेशन को सही समय दे पाएंगे। Intensity of electric field at point P plus Q charge, यानी देखिए मैं आपको पहले आपको इसका वो प्लान बता देता हूँ कि हम किस तरह से करेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे, प्लस क्यू चार्ज से इस पॉइंट पी पर कितनी इंटेंसिटी लग रही है वो निकाल लेंगे, फिर माइनस क्यू चार्ज से इस पॉइंट पी पर कितनी इंटेंसिटी बन रही है वो निकाल लेंगे, फिर जो पास वाली इंटेंसिटी वो ज़्यादा बड़ी होगी, दूर वाली थोड़ी कम होगी, तो बड़ी हुई में से छोटे वाले को माइनस कर देंगे तो टोटल इंटेंसिटी का फार्मूला हमारे पास आ जाएगा। उसके लिए पहले हमें देखना पड़ेगा कि बी पर जो प्लस क्यू प्रेजेंट है वो पी पर कितना इंटेंसिटी प्रोड्यूस कर रहा है। So intensity of electrical field at P due to Q charge B E one, इसको हम क्या मान लेते हैं, ई वन मान लेते हैं। तो हम ई वन को देखें, E one equal to formula हमारे पास है one upon four pi epsilon zero K charge upon distance square, charge के अपॉन में डिस्टेंस रखिए उसका स्क्वायर करेंगे। अब यहाँ पर देखिए E one equal to one upon four pi epsilon zero K, वैसे ये चार्ज है हमारा प्लस क्यू, और डिस्टेंस देखिए आप, डिस्टेंस मैं आपको बता दूं यहाँ पे डायग्राम से, प्लस क्यू चार्ज जहाँ पे वहाँ की डिस्टेंस पी से लेकर कहाँ तक है, बी तक, क्योंकि इंटेंसिटी पी पर फाइंड करना है और चार्ज बी पर है, तो बी से पी या पी से बी तक है डिस्टेंस है हमारे पास। हम उसको लिख देते हैं यहाँ पे कि वो डिस्टेंस है पी बी आपका स्क्वायर। अब यहाँ पे ये हमारी स्टेप आ गई, लेकिन हमारे पास पीबी की ओरिजिनल वैल्यू मतलब जो पर्टिकुलर वैल्यू वो अभी नहीं आई। पीबी सिर्फ हमारे पास एक मार्किंग आया है, तो हम उसको देख लेते हैं कि पीबी हमारा क्या बन रहा है। देखें इसमें, अब ये अब देखिए पीबी को मैं आपको डायग्राम के थ्रू बताता हूँ कि पीबी क्या है। देखिए पी से बी P से B तक की कोई डिस्टेंस यहाँ मेंशन नहीं है और ना कोई दी गई है। सो P से B निकालने के लिए हमें हर डिस्टेंस के लिए कहाँ जाना पड़ेगा, सेंटर पे जाना पड़ेगा। तो सेंटर पे जाके हम O से P तक की डिस्टेंस ले लें। O से P तक की डिस्टेंस बड़ी है, उसमें से O से B तक की डिस्टेंस माइनस कर दें तो हमें P से B तक की डिस्टेंस मिल जाएगी। एक बार फिर सुनिएगा, O से P तक की डिस्टेंस हम ले लेंगे, ये बड़ी डिस्टेंस है, इसमें से OB की डिस्टेंस माइनस कर देते हैं तो हमें PB की डिस्टेंस मिल जाती है। तो हम क्या करेंगे, OP माइनस OB, तो ये जो वैल्यू है ये क्या रहेगी, OP माइनस OB। अब PB वैसे लिखा, O से P तक की डिस्टेंस से R और OB है L, यानी हमें क्या वैल्यू मिली, R माइनस L। हम PB की प्लेस में इस वैल्यू को रख देते हैं, तो E one equal to one upon four pi epsilon zero K plus Q upon P B की जगह आर माइनस एल का होल स्क्वायर। ये हमारा इक्वेशन फर्स्ट आ गया। ये हमने क्या निकाला, ये हमने निकाला, मैं फिर याद दिला दूँ आपको कि हमने B पर प्रेजेंट प्लस क्यू चार्ज के कारण P पर इंटेंसिटी की वैल्यू फाइंड की। अब हम B के प्लस क्यू चार्ज के निकाल चुके हैं, पर Dipole तो कहाँ से कहाँ तक है, A से B तक है, तो हमें A पर प्रेजेंट माइनस क्यू के कारण भी निकालना पड़ेगी। अब हम निकालेंगे A पर प्रेजेंट माइनस क्यू के कारण P पर इंटेंसिटी। तो यहाँ मैं लिख रहा हूँ intensity due to minus Q charge at P is, वो हम मान लेते हैं वो कितनी है, ई टू है। फार्मूला तो सबका सेम ही रहने वाला है। तो ई टू का फार्मूला देखें, ई टू का फार्मूला होगा one upon four pi epsilon zero K charge upon distance square. तो चार्ज है क्यू, डिस्टेंस क्या होगी यह आपको बताता हूँ, वो होगी ए पी, क्योंकि देखिए मैंने आपको बताया था कि जहाँ चार्ज प्रेजेंट है, चार्ज माइनस क्यू ए पर प्रेजेंट है, तो डिस्टेंस कहाँ से कहाँ तक होगी, ए से लेके पी तक की होगी, इसलिए मैंने ए पी स्क्वायर लिख दिया। अब फिर वही बात कि हम यहाँ देखें कि ए पी की वैल्यू क्या निकल रही है, तो ए पी के लिए वैल्यू देखें ए पी, मैंने अभी आपको ऊपर यहाँ पर एक चीज़ मेंशन करके बताई थी कि हमें जो वैल्यू लेना पड़ती है उसमें सेंटर का आना ज़रूरी है, क्योंकि सेंटर से डिस्टेंस काउंट हो रही है। तो यहाँ देखिए ओ ओ आया था, ओ ओ पी आया था, ओ बी आया था, इसी प्रकार ए पी में भी ओ का लाना ज़रूरी है। तो हम डायग्राम में देखते हैं कि ए से लेकर पी तक के डिस्टेंस को, तो हम क्या करें, ए ओ ले लें पहले और उसमें ओ पी को प्लस कर देंगे, तो A O plus O P is equal to A P हो जाएगा। तो ए पी की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास, ए ओ प्लस ओ पी। अब ए पी, अब आप डायग्राम में देखो ए ओ की जगह आपको एल दिख रहा होगा और ओ पी की जगह आर दिख रहा होगा, आर प्लस एल, यानी हम इसको आर को आगे लिख लें, ऑब्वियसली ये बहुत सिंपल हो जाएगा, आर प्लस एल। अब ये वैल्यू मैं यहाँ पुट कर देता हूँ, E two equal to one upon four pi epsilon zero K Q upon A P की प्लेस पर रख दिया हमने आर प्लस एल का होल स्क्वायर। ये हमारा इक्वेशन टू हो गया। अब स्टूडेंट्स, जैसे मैंने आपसे कहा था कि यहाँ पर हमने ये देखना है कि इंटेंसिटी हमारे पास दो आ गई, पर हमें Dipole से पी पॉइंट पर तो एक ही फाइनल इंटेंसिटी फाइंड करना है। तो फाइनल इंटेंसिटी फाइंड करने के लिए हमको ये मालूम है कि बी ज़्यादा पास में है पी से बजाय ए के, यानी बी की इंटेंसिटी प्लस क्यू चार्ज की इंटेंसिटी पी पर ज़्यादा होगी और माइनस क्यू चार्ज वाला पॉइंट ए से जो इंटेंसिटी होगी वो कम होगी। तो इस बढ़ी हुई इंटेंसिटी में से छोटी वाली को हम माइनस कर देंगे तो रिजल्टेंट इंटेंसिटी आ जाएगी। सो हम इंटेंसिटी ई इक्वल टू हम लिख रहे हैं यहाँ पे, या मैं इसको रेड से मेंशन कर दूँ आपको समझ में आ जाएगा। ई जो निकालना है वो कैसे निकलेगी, ई वन में से ई टू को माइनस करने पे। अब वो हम ई वन में से ई टू, अब वैल्यूज पुट कर देते हैं यहाँ पे। So E equal to E one की वैल्यू देख रहे हैं इक्वेशन वन में दिख रही होगी आपको, ये इक्वेशन वन में ये वैल्यू दिख रही है, और ई टू की वैल्यू आपको इक्वेशन टू में दिख रही है। तो ई वन की वैल्यू रख रहा हूँ मैं one upon four pi epsilon zero K Q upon R minus L का whole square minus E two की वैल्यू रख रहे हैं one upon four pi epsilon zero K Q upon R plus L का होल स्क्वायर। ये स्टेप तो आपको समझ में आ गई होगी। अब यह छोटा सा एल्जेब्रिक स्टेप बन रहा है वापस से, तो उसको अब ध्यान से देख लें। ई देखिए मैं आपको बताता हूँ, इसमें one upon four pi epsilon zero के है, one upon four pi epsilon zero के, ये दोनों कॉमन आ जाएंगे, साथ में ऊपर भी क्यू क्यू है वो भी कॉमन आ जाएगा, तो हम कॉमन ले लेते हैं इसको। तो देखिए ये मैंने कॉमन लेने के लिए one upon four pi epsilon zero K और क्यू को कॉमन ले लिया। तो हमारे पास जो स्टेप बच रही वन, क्यू तो जा चुका है इसलिए बचा वन वहाँ पर, आर माइनस एल का होल स्क्वायर माइनस, और यहाँ से भी क्यू जा चुका है one upon four pi epsilon zero पे जा सकता, आर प्लस एल का होल स्क्वायर, ये इस तरह से बच जाएगी स्टेप। अब स्टूडेंट्स इसी स्टेप में हम क्या करेंगे, यहाँ पर आप देख रहे हैं कि दो फ्रैक्शन है और बीच में माइनस का साइन है, तो यहाँ एलसीएम लेना पड़ेगा, एलसीएम लेंगे हम यहाँ पर। तो मैं स्टेप नेक्स्ट पेज पे ले रहा हूँ, आप देखिए ध्यान से। E equal to one upon four pi epsilon zero K Q common है, हमने एलसीएम ले लिया। एलसीएम में लेके बता रहा हूँ आपको, वो हमने लिया आर माइनस एल का होल स्क्वायर और आर प्लस एल का होल स्क्वायर। ये स्टेप तो आपको सभी को आती होगी एलसीएम लेना। अभी आर प्लस एल का देखिए, यहाँ से एलसीएम लेने पे ये इससे इंटू करेगा, ये इससे इंटू करेगा, तो आर प्लस एल का होल स्क्वायर का वन में इंटू करेंगे तो ये हो जाएगा आर प्लस एल का whole square, R plus L का होल स्क्वायर, बीच में है माइनस आर माइनस एल का होल स्क्वायर। अब नेक्स्ट स्टेप में देखिए E equal to one upon four pi epsilon zero K, Q भी अपनी जगह पर है, यहाँ पर ए प्लस बी का होल स्क्वायर लग रहा है ऊपर, आप देखिए ध्यान से कहाँ पर, ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर। जिन स्टूडेंट्स को नहीं जम रहा है मैं वो फार्मूला लिख के बता देता हूँ आपको कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर हमें मिलेगा वो चाहिए तो A square plus B square plus two A B या टू ए बी को बीच में भी ले सकते हैं, और एक फार्मूला लगेगा ए माइनस बी का होल स्क्वायर जो होता है A square plus B square minus two A B. ये दोनों फार्मूले मैं यहाँ यूज़ करने वाला हूँ। तो देखिए पहले मैं आर प्लस एल में ए प्लस बी का होल स्क्वायर यूज़ करता हूँ तो वो बनेगा R square plus L square plus two R L, minus से इसलिए ब्रैकेट अप्लाई करेंगे यहाँ पे, और आर माइनस एल का होल स्क्वायर लगा देंगे, R square plus L square minus two R L. Upon में देखिए, अपॉन में आप देख रहे हैं दोनों पे स्क्वायर लगे ब्रैकेट्स पे, यहाँ देखिए इस ब्रैकेट पे भी स्क्वायर लगा, इस पे भी स्क्वायर लगा है, तो इसका स्क्वायर कॉमन बना लेते हैं हम लोग। तो मैं इस तरीके से इसका स्क्वायर कॉमन बनाऊंगा, ध्यान से देखिएगा, आर माइनस एल और आर प्लस एल का मैंने स्क्वायर निकाल के ऊपर ब्रैकेट पे रख दिया इसको। स्टेप में कोई चेंज आएगा नहीं यहाँ से। अब E equal to one upon four pi epsilon zero K Q वैसे ही अपनी जगह पर है। अब यहाँ से हम R square plus L square plus two R L को तो वैसे ही रखेंगे, लेकिन ये माइनस साइन अंदर जाएगा तो अंदर के सारे साइन चेंज कर देगा, तो साइन चेंज कर देते हैं, minus R square minus L square और ये माइनस माइनस हो जाएगा प्लस टू आर एल। अच्छा, नीचे आप एक बात देख रहे हैं कि नीचे A minus B A plus B का फार्मूला दिख रहा है, वो फार्मूला बन जाएगा A square minus B square का स्क्वायर। अब स्टूडेंट्स यहाँ पे थोड़ा सा आप ध्यान से करिएगा, क्योंकि जो है माइनस प्लस में हमको टर्म्स को कैंसिल करना है। देखिए मैं आपको कैंसिल करके बताता हूँ, ये माइनस का आर स्क्वायर प्लस के आर स्क्वायर से, माइनस का एल स्क्वायर प्लस के एल स्क्वायर से, two R L plus two R L बच रहा है, that is means four R L. अब वो दोनों प्लस हो गया तो बच गया फोर आर एल, और नीचे हमारे पास बचा R square minus L square का होल स्क्वायर। अब यहाँ आप देखिए कि मैं कुछ एक स्टेप बना रहा हूँ जो आपको थोड़ी सी याद ही रखना चाहिए। फोर पाई एप्सिलॉन जीरो के क्यू, मैंने यहाँ लिख दिया इसको टू क्यू इंटू एल। देखिए फोर आर में से मैंने टू और क्यू को निकाल लिया, कौन सा ये टू क्यू तो मेरे पास ये था अंदर। मैं एक काम करता हूँ, देखिए मैं इसको किस तरीके से लिखता हूँ। मैंने क्या करा, फोर आर एल को लिया है, उसको मैं टू इंटू टू लिख देता हूँ पहले तो। देखिए टू इंटू टू और एल को आगे लिख के आर को पीछे लिख देता हूँ, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इंटू में है वो। अपॉन की जो स्टेप है वो एज इट इज़ रहेगी, R square minus L square का होल स्क्वायर। अब यहाँ पे एक स्टेप बने उसको आप ध्यान दें, one upon four pi epsilon zero K. वैसे ये जो बाहर क्यू है, ब्रैकेट के बाहर क्यू है, इसको हम अंदर रख दें यदि, तो देखिए क्या हो जाएगा मालूम है, टू क्यू और एल साथ में ले लिया तो उधर बच जाएगा टू आर, देखें आप यहाँ से, ये जो है मैंने किस किस को लिया है, इस टू को ले लिया, इस क्यू को ले लिया और इस एल को ले लिया, तो बचा कौन है, टू आर बचा है, वो टू आर मैंने इसमें लिख दिया है। अब यहाँ आप देखें अपॉन में R square minus L square का होल स्क्वायर। अब आप सभी जानते हैं कि टू क्यू इंटू एल क्या है, क्योंकि प्रीवियस लेक्चर में हमने पढ़ रखा है इस चीज़ को कि हम जानते हैं P equal to two Q into L होता है, तो हम टू क्यू इंटू एल के प्लेस पे क्या पुट कर देंगे, P पुट कर देंगे इसमें। तो E equal to one upon four pi epsilon zero K और टू क्यू एल को P लिख दिया, तो P into two R upon R square minus L square का होल स्क्वायर। अब यहाँ पे आप देखिए कि ये जो स्टेप आ रही है इसको थोड़ा सिस्टमेटिक लिख लेते हैं। E equal to one upon four pi epsilon zero K और P इंटू टू, तो टू पी लिख देते हैं, two P into R, two P into R upon R square minus L square का होल स्क्वायर। यदि हम इसको वेक्टर फॉर्म में लें तो एक वेक्टर यहाँ P ले लेते हैं। ये जो P वेक्टर है ये OP की डायरेक्शन में एक यूनिट वेक्टर है, इसलिए इसका वेक्टर फॉर्म हो जाएगा। तो एक तरीके से ये फार्मूला हमारे पास आ जाता है यहाँ पर। तो ये फार्मूला हमारा पहला फार्मूला माना जाएगा स्टूडेंट्स, ये जो आया है अभी ये पहला फार्मूला आ गया। अब इसमें ऐसा नहीं कि इसको यहीं रोक देना है, ये फार्मूला भी आगे जाएगा। अब देखिए आगे जाने के लिए मैं फिर उस कंडीशन को ले रहा हूँ, वो देखें आप, मैंने फिर E equal to one upon four pi epsilon zero K को ले लिया और टू पी आर को भी वैसे लिख लिया और R square minus L square के लिए। अब ये मान लीजिए आप एल जो है बहुत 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 छोटा है आर के कंपैरिजन में। एल क्या है, हमारे Dipole की हाफ लेंथ है स्मॉल एल, क्योंकि सेंटर से लेके ए या बी तक की डिस्टेंस है। पहले Dipole बहुत छोटा होता है, उसमें से भी इसके हाफ लेंथ, तो वो क्या हो जाएगा, निग्लिजिबल हो जाएगा उसका स्क्वायर, कि एल की कंपैरिजन में आर, एल बहुत छोटा है आर के कंपैरिजन में, इसलिए हम कह सकते हैं कि एल स्क्वायर इज निग्लेक्टेड। हम इसको निग्लेक्ट कर देते हैं। तो आप देखिए क्या बच रहा है, आर स्क्वायर का स्क्वायर बच रहा है, that is means R to the power four. तो यदि हम यहाँ से one upon four pi epsilon zero K को ले लें तो टू पी आर और आर की पावर फोर, मतलब हम आर को चार बार मेंशन कर दें यहाँ पे पावर फोर लगा के, तो देख पा रहे हैं हम कि एक आर से एक आर कैंसिल हो जाएगा। तो फार्मूला हमारे पास आ जाएगा, फाइनल फार्मूला हमारा जो आ जाएगा one upon four pi epsilon zero K two P upon R cube. तो स्टूडेंट्स ये जो फार्मूला है ये मेन फार्मूला है हमारी Axial Position या End on Position के लिए। तो ये मैंने स्टेप बाय स्टेप आपके सामने सारी स्टेप मेंशन कर दी, एक एक चीज़ को एल्जेब्रिक क्लियर कर दिया है। तो आप इसको करते रहें। क्या है, दो तीन बार इसको करके जरूर देखिए, क्योंकि ये ऐसे क्वेश्चन है जो अवॉइड नहीं किया सकते, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। तो थ्योरी पॉइंट में भी देखिएगा, मैंने आपको पहले बताया कि पहले हम एक्सियल लाइन के बारे में बताएंगे, फिर Axial Position के बारे में बताएंगे। जैसे एक्सियल लाइन के बारे में यहाँ बताया मैंने, ये एक्सियल लाइन के, फिर Axial Position के बारे में बताया, फिर डायग्राम, फिर डायग्राम का डिटेल दिया, और फिर जो है डेरिवेशन की सारी स्टेप्स हमने यहाँ पर की है।
आई थिंक आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। प्रैक्टिस करते रहिए और पढ़ते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till the stay bless and good bye.